हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका UPSC hindi में। हम लोग देख रहे हैं 108 दिन की सीरीज़ जिसमें हम लोग कवर कर रहे हैं Ancient History के टॉपिक्स। पिछले लेक्चर में हमने देखा था बुद्धिज़्म के बारे में, किस तरह से गौतम बुद्ध का जन्म होता है और उन्होंने शिक्षा शिक्षा जो है वो ज्ञान जो है वो दूसरों तक दिया रहता है और एक नए धर्म की शुरुआत की जाती है जिसको बौद्ध धर्म के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है जैन धर्म। जैन धर्म के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे, जो भी डिटेलिंग्स एग्जाम में पूछी जाती है उसके बारे में हम लोग पीडीएफ के फॉर्म में इसको आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिया जाएगा। तो जो भी नोट्स दिया जा रहा है, एक बार अगर आप लोगों का सब्जेक्ट कंप्लीट होता है तो उसका नोट्स जो है वो टेलीग्राम चैनल पे आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग नोट्स के फॉर्म में क्वेश्चंस जो है वो देखेंगे वन बाय वन। रिक्वेस्ट मेरी ये रहती है कि हर टॉपिक के बाद आप लोग खुद से कोशिश किया करिए कि घटनाचक्र के क्वेश्चन सॉल्व कर लीजिए और साथ ही जो भी आप लोगों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उसका जो भी आपका आपके पास सोर्स हो उससे आप लोगों को क्वेश्चन ज़रूर से सॉल्व करना है। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक जैन धर्म। जैन जो शब्द है इसका अर्थ होता है, ये जो शब्द है ये जिन से बना हुआ है जिसका अर्थ होता है विजेता। ठीक है, तो किसी चीज़ पे विजय प्राप्त करने वाला विजेता जो है ये जिन शब्द का अर्थ है। जैन के जो संस्थापक थे इनको तीर्थंकर नाम से जाना जाता है। ठीक है, और जो जैन के महात्मा होते हैं इनको निर्ग्रंथ नाम से जाना जाता है या फिर निर्ग्रंथ कहा जाता है। ठीक है, जैन धर्म की अगर बात की जाए तो इसमें 24 तीर्थंकर जो है ये माने जाते हैं। ठीक है, यानी कि जैन संस्थापक जो हैं वो 24 हैं और इन्होंने समय समय पर जैन धर्म का प्रचार प्रसार किया है। ठीक है, तो यहाँ पे ट्वेंटी फोर के जो नाम हैं वो दिए हुए हैं। ये सभी नाम जो है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, ठीक है, तो क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि सेकंड नंबर के तीर्थंकर का नाम क्या है या फिर दसवें नंबर के तीर्थंकर कौन है। इस तरह से क्वेश्चंस जो हैं वो बनते हैं, तो इसलिए आपको सीक्वेंस भी पता होना चाहिए। ठीक, इसके लिए आप चाहें तो निमोनिक्स बना सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक बनानी है वो बना सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको सीक्वेंस में बता रही हूँ कि कौन से चौबीस तीर्थंकर हैं। सबसे पहला नाम है ऋषभदेव या फिर आदिनाथ। अभी क्योंकि इनके नाम में ही आदि है तो ये आप लोग समझ सकते हैं पहले तीर्थंकर हैं। आदिनाथ के बाद आता है अजीतनाथ। ठीक है, तो आदि के बाद आते हैं अजीत, इसके बाद आता है संभवनाथ, फिर अभिनंदन, फिर आते हैं सुमतिनाथ। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं पद्मप्रभ, पद्म प्रभु और उसके बाद आते हैं सुपार्श्वनाथ। ठीक है, तो सातवें नंबर पे आते हैं सुपार्श्वनाथ। आठवें नंबर पे आते हैं चंद्रप्रभा। ठीक है, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, चंद्र प्रभु होता होगा। ठीक है, उसके बाद आते हैं पुष्पदंत जिनको सुविधिनाथ भी कहा जाता है। ठीक, इसके बाद दसवें नंबर पे आते हैं शीतलनाथ। अब ये जो दस नाम हैं इसको आप लोग फिर से रिवाइज कर लीजिए। सबसे पहले आते हैं आदिनाथ, दूसरे में आते हैं अजीतनाथ, तीसरे में आते हैं संभवनाथ, फिर अभिनंदन, सुमति, पद्म प्रभु, सुपार्श्वनाथ, चंद्र प्रभु, पुष्पदंत पुष्पदंत और शीतलनाथ। ठीक है, तो ये दस नाम याद हो गए आपको। उसके बाद आते हैं इलेवन नंबर पे आते हैं श्रेयांशनाथ, फिर है वासुपूज्य, थर्ड है विमलनाथ, सॉरी थर्टीन्थ है विमलनाथ, फोर्टीन्थ है आपके अनंतनाथ, धर्मनाथ, फिर शांतिनाथ, फिर आते हैं कुंथुनाथ, ठीक, फिर आते हैं अरनाथ और उन्नीसवें नंबर पे आते हैं मल्लीनाथ, ठीक। नेक्स्ट आते हैं मुनिसुव्रत। ठीक है, तो फिर से ये नेक्स्ट जो दस की सीरीज़ है इसको याद कर लीजिए। सबसे पहले आते हैं श्रेयांश, फिर आते हैं वासुपूज्य, फिर आता है विमल, फिर अनंत, धर्म, अनंत के बाद धर्म, फिर शांति, फिर कुंथुनाथ, फिर अरनाथ, मल्लीनाथ और मुनिसुव्रत। ठीक है, तो ये ट्वेंटी के ट्वेंटी ट्वेंटी टेन टेन करके जो सीरीज़ है ये हमने ट्वेंटी तक याद कर ली। इसके बाद आते हैं नमीनाथ, नमी के बाद आता है नेमीनाथ जिसको अरिष्ट नेमी नाम से भी जाना जाता है। फिर ट्वेंटी थर्ड नंबर पे आते हैं पार्श्वनाथ, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और चौबीसवें नंबर पे आते हैं महावीर स्वामी। ठीक, तो ये पूरी सीरीज़ जो है चौबीस तीर्थंकर की, आई होप आप लोगों को याद हो गई होगी। इसको बार बार आपको रिवाइज कर रिवाइज करना पड़ेगा, एक बार में सीरीज़ याद नहीं होगी। जिनको ऑलरेडी याद है अच्छी बात है, जिन्हें नहीं याद है वो आप लोग इस तरह से पाँच पाँच का टर्म बना के कर सकते हैं या फिर दस दस और चार का टर्म बना के याद कर सकते हैं। जैन धर्म के जो प्रथम तीर्थंकर थे इनका नाम था ऋषभदेव या फिर आदिनाथ बोला जाता है। इनके कुछ अन्य नाम भी हैं जैसे कि वृषभनाथ, आदिनाथ, ऋषभनाथ, ये सब बोलने का तरीका है, एक ही नाम है। इसके साथ ही इनका जो ऋषभदेव हैं और अरिष्ट नेमी हैं, ठीक है, यानी कि नेमीनाथ और ऋषभदेव, इन दोनों का ही उल्लेख ऋग्वेद में मिलता है। डायरेक्टली इस पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट पार्श्वनाथ की अगर बात की जाए तो ये तेईसवें तीर्थंकर माने जाते हैं और इनका जो जन्म है ये काशी यानी कि वाराणसी में हुआ था। इनके जो पिता थे ये अश्वसेन हुआ करते थे और काशी के राजा हुआ करते थे। अब इम्पॉर्टेंट ये है कि पार्श्वनाथ को वाराणसी के निकट एक आश्रम पद उद्यान है, यहाँ पे इनको ज्ञान प्राप्ति हुई। और उससे भी इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इनका इनका जो परिनिर्वाण होता है यानी कि इनका जो इनकी जो देह त्यागने की का जो प्रक्रिया था ये सम्मेद शिखर या फिर सम्मेद पर्वत में हुआ था। ठीक है, ठीक है, ये झारखंड में स्थित है। ठीक है, तो इम्पॉर्टेंट है ये, ये भी आप लोग देख सकते हैं, झारखंड में स्थित है। ये इन पार्श्वनाथ जो थे ये अपनी शिक्षा में चार गुणों को अपनाने के लिए कहा करते थे, जिसमें आता है सत्य, अहिंसा, अस्तेय और अपरिग्रह। ठीक, ये चारों शिक्षा जो है ये भी आप लोग याद कर सकते हैं। इसके साथ ही महावीर स्वामी के जन्म की बात की जाए तो इनका जन्म जो है, जो चौबीसवें नंबर के तीर्थंकर हैं, इनका जन्म वैशाली के निकट कुंडल ग्राम में हुआ था। ठीक है, कुंडलपुर भी कहा जाता है।
और 599 बीसी में हुआ था। इनके पिता जो थे सिद्धा सिद्धार्थ नाम था उनका। ये क्षत्रियों के क्षत्रियों के संघ के प्रधान हुआ करते थे। इसके साथ ही जो इनकी माता थी उनका नाम था त्रिशाला। ये वैशाली के लिच्छवी गणराज्य के प्रमुख हुआ करते थे चेटक, जिनकी बहन थी। ठीक है, तो यहाँ पे ये जो संबंध है ये भी आप लोग देख सकते हैं। इसके साथ ही इनका जो बचपन का नाम था ये था वर्धमान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर भी पूछा जाता है। इनकी पत्नी का नाम यशोदा था। उसके बाद इनकी एक पुत्री थी जिनका नाम प्रियदर्शना था और इसके साथ ही जो इनके दामाद थे, यानी कि जो इनके यानी कि इनके जो पति हुआ हुए थे प्रियदर्शना के, उनका नाम जमाली था। आगे हम लोग देखेंगे कि जमाली जो थे ये एक शिष्य भी बनते हैं महावीर स्वामी के। नेक्स्ट है पूर्ण पूर्व पूर्ण ज्ञान जो है ये कैवल्य शब्द से जाना जाता है जैन धर्म में। इसके साथ ही महावीर स्वामी की अगर बात की जाए तो इन्होंने 12 वर्षों की कठोर तपस्या की थी, साधना की थी। कहाँ पे की थी? ऋजुपालिका नदी के तट पर की थी और एक द्रिम का ग्राम में हुआ था। ठीक है, तो यहाँ पे ठीक है, तो जृम्बिका ग्राम या फिर जृम्भिक ग्राम भी कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे जो ये वृक्ष है ये साल वृक्ष है और इसके नीचे इनको कैवल्य प्राप्त हुआ था, यानी कि पूर्ण ज्ञान जो है ये प्राप्त हुआ था। अभी याद रखिएगा, ये ग्राम का नाम याद रखिए, इसके साथ ही ऋजुपालिका नदी याद रखिए और साल वृक्ष, ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। ज्ञान प्राप्ति के पश्चात इनके कुछ नाम रखे गए थे, जैसे कि केवलिन, अरिहत, जिन और निर्ग्रथ। ठीक है, तो ये सभी नाम जो हैं ये महावीर स्वामी के रखे गए थे। इसके साथ ही इन्होंने अपने सिद्धांतों का प्रचार करना स्टार्ट कर दिया था। इनके जो मामा थे, यानी कि जो लिच्छवी के सरदार चेट चेटक थे, ये इन्होंने जैन धर्म के प्रचार के लिए प्रमुख योगदान जो है वो निभाया था। इसके साथ ही इनके जो प्रथम शिष्य बने थे ये थे जमाली। जमाली कौन थे ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया, इनके दामाद हुआ करते थे, ये इनके प्रथम शिष्य बनते हैं। पर आगे चल के इनके साथ मतभेद हो जाते हैं और मतभेद के कारण जमाली जो है ये संघ छोड़ देते हैं और एक सिद्धांत जिसको बहुरतवाद कहा जाता है इसका प्रतिपादन करना शुरू कर देते हैं। इसके साथ ही जो दूसरा विद्रोह है ये दो वर्ष के बाद होता है, जो कि तिसपुर ना तिसगुप्त नामक व्यक्ति ने किया था। नेक्स्ट इसी समय में कंटेम्प्रेरी टू दिस जो भी पीरियड चल रहा है, इसी के कंटेम्प्रेरी एक मखाली गोसाल नाम के व्यक्ति हैं, इन्होंने आजीवक संप्रदाय की स्थापना की थी। इनका जो मत हुआ करता था वो नियतिवाद हुआ करता था। ठीक है, तो यहाँ पे इनका मानना था कि संसार की जो प्रत्येक वस्तु है ये भाग्य से के द्वारा नियंत्रित हो रही है और उसी के द्वारा संचालित की जाती है। ठीक है, तो नियतिवाद पे विश्वास रखते थे आजीवक संप्रदाय के लोग। ठीक है, Ancient History जब हम लोग पढ़ते हैं तो आजीवक संप्रदाय से जुड़े हुए एक प्रमुख व्यक्ति का नाम आता है। अगर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आप लोग, नहीं पता है तो लेटर ऑन Ancient History की ये सीरीज़ चल रही है, इसमें मैं आपको लेटर ऑन बताऊंगी कि आजीवक संप्रदाय से कौन से एक प्रमुख व्यक्ति हैं जो जुड़े हुए थे।
नेक्स्ट 527 बीसी में लगभग 72 वर्ष की आयु थी इनकी और यहाँ पे राजगृह के समीप स्थित है पावापुरी, ठीक है। तो पावापुरी नामक स्थान पे महावीर स्वामी ने अपना शरीर त्याग दिया था। इनकी जो पंच महाव्रत की शिक्षा थी ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया है, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह और एक और इन्होंने पंच महाव्रत की शिक्षा दी है। तो अभी तक हमने चार पढ़ी थी, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपरिग्रह। इन्होंने एक और जोड़ा जिसका नाम है ब्रह्मचर्य, ठीक। तो यहाँ पे प्रथम चार व्रत जो हैं ये पार्श्वनाथ के थे। इन्होंने एक और ऐड किया था उसमें ब्रह्मचर्य नाम का, ये जो पांचवा व्रत है ये महावीर स्वामी के द्वारा ऐड किया गया था। इसका जो अर्थ होता है, अहिंसा का अर्थ आपको पता ही है, आ, सत्य का अर्थ मतलब सत्य की राह पे चलना, अस्तेय का अर्थ होता है कि किसी दूसरे की वस्तु को चोरी ना करना, ठीक है। अपरिग्रह का मतलब होता है कि जो बहुत सारा धन जो है वो हमको कलेक्ट नहीं करना चाहिए, संचित नहीं करना चाहिए। इस तरह की चीज़ें जो है ये इनके इनके जो महाव्रत में आता था। इसके बाद ब्रह्मचर्य का अर्थ होता है ब्रह्मचारी रहना, यानी कि विवाह ना करना, ठीक है। तो इस तरह से ये सभी चीज़ें भी आप लोग याद कर सकते हैं। महावीर स्वामी जो थे ये वेदों को नहीं मानते थे, इसके साथ ही इसमें जो पाखंडी चीज़ें दी गई थी इसका ये विरोध किया करते थे, ठीक है, ऐसा इनका मानना था, ठीक है। मानते नहीं थे बट ये नास्तिक भी नहीं थे, ऐसा भी नहीं था कि ये ईश्वर में विश्वास नहीं रखते थे। तो इन्होंने एक मिडिल रास्ता निकाला, ठीक है। तो यहाँ पे आत्मवादियों और नास्तिकों के जो मत थे इस इन दोनों को ही छोड़ के इन्होंने एक बीच का मार्ग अपनाया जिसको अनेकांतवाद कहा जाता है या फिर स्यायवाद भी कहा जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर भी प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है। तो अनेकांतवाद या फिर स्यादवाद जो है ये दोनों ही चीज़ें आप लोग याद कर सकते हैं, ठीक। यहाँ पे स्यादवाद, यहाँ पे जो स्यादवाद है इसको सप्तभंगिनय नाम से भी जाना जाता है। यह ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है, इंपॉर्टेंट है, ये भी प्रश्न पूछा गया है, ज्ञान की सापेक्षता का सिद्धांत है। इसके साथ ही महावीर स्वामी की बात की जाए तो ये ईश्वर के अस्तित्व में विश्वास नहीं रखते थे, पर परंतु इनका विश्वास जो था ये पुनर्जन्म में था। इसके साथ ही कर्मवाद में विश्वास इनका था, ठीक है। तो पुनर्जन्म, कर्मवाद में इनका विश्वास था, ईश्वर के अस्तित्व में इनका विश्वास उतना नहीं था। इसके साथ ही अनेकांतवाद का इन्होंने इस मत की स्थापना की थी जिसको स्यादवाद नाम से भी जाना जाता है। इसके साथ ही जैन धर्म में मोक्ष पाने के लिए भी कुछ साधन बताए गए, यानी कि लोग मोक्ष में विश्वास रखते थे। ये जो तीन साधन हैं ये है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र। इन तीनों ही चीज़ों को त्रिरत्न नाम से जाना जाता है जैन धर्म में।
नेक्स्ट हम लोग इंपॉर्टेंट टेबल देखेंगे। इसमें प्रमुख जैन तीर्थंकर के नाम है, इसके साथ ही उनके कुछ प्रतीक चिन्ह दिए हुए हैं, ठीक है। इस पर भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैच द फॉलोइंग टाइप भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, साथ ही ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी, ठीक है। तो कुछ तीर्थंकर के नाम दिए गए हैं, इनके प्रतीक चिन्ह दिए गए हैं। जैसे ऋषभ देव यानी कि जो आदिनाथ हैं, इनको बैल इनका प्रतीक चिन्ह है। अजीतनाथ का प्रतीक चिन्ह है हाथी, ठीक है, याद कर लीजिए। ऋषभ यानी कि आदिदेव का है बैल। इसके बाद आता है अजीतनाथ का हाथी, संभवनाथ का आता है अश्व, ठीक है, संभवनाथ का अश्व। फिर पद्म प्रभु का आता है कमल, सुपार्श्वनाथ का आता है स्वास्तिक, मल्लीनाथ का आता है कलश, नमीनाथ का आता है नील कमल, ठीक है। इसके साथ ही नेमीनाथ का आता है शंख, पार्श्वनाथ का आता है सर्प और महावीर स्वामी का आता है सिंह, ठीक है। इसमें जो इम्पोर्टेंट है ये है महावीर स्वामी का याद कर लीजिए, पार्श्वनाथ का याद कर लीजिए, इसके साथ ही मल्लीनाथ का पूछा जाता है, सुपार्श्वनाथ का पूछा जाता है। पद्म प्रभु तो पद्म प्रभु नाम से ही पता चल रहा है आप में, क्योंकि ठीक है, तो कमल नाम आप समझ सकते हैं। इसके साथ संभव का आता है अश्व, अजीत का हाथी और ऋषभ देव का बैल, ये सभी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। महावीर स्वामी ने एक संघ की स्थापना की थी, जैन संघ की स्थापना की थी, जिसमें 11 मेंबर हुआ करते थे, ठीक है। इसके बाद जब इनकी मृत्यु हो जाती है तो उसके पश्चात सुधर्मन नामक जो व्यक्ति हैं ये इस जैन संघ के प्रथम अध्यक्ष बनते हैं। इसके बाद इनकी मृत्यु के पश्चात जम्बू नाम का व्यक्ति जो है वो संघ का अध्यक्ष बनता है। आगे चल के जो जैन संप्रदाय है ये दो संप्रदायों में विभक्त हो जाता है, एक का नाम है श्वेतांबर, दूसरे का नाम है दिगंबर, ठीक है। तो यहाँ पे स्थूल भद्र नामक जो व्यक्ति हैं, इनके जो अनुयायी थे, स्थूल भद्र के जो अनुयायी थे ये श्वेतांबर कहलाते हैं, और जो भद्रबाहु के अनुयायी थे ये दिगंबर कहलाते हैं। एक और संप्रदाय है यापनीय नाम से, ये भी जैन धर्म का ही एक संप्रदाय है, ठीक है। तो यहाँ पे स्थूल भद्र और भद्रबाहु, श्वेतांबर और दिगंबर में क्या फ़र्क है ये अभी हम लोग टेबल के फॉर्म में देखेंगे। यहाँ बस आप लोग याद कर लीजिए, भद्रबाहु के जो अनुयायी थे वो दिगंबर कहलाते थे। इसके बाद आता है, ठीक है, तो जो प्रथम जैन सभा होती है ये 310 बीसी में होती है, 310। इसके साथ ही पाटलिपुत्र में होती है और स्थूल भद्र जो होते हैं इनकी अध्यक्षता में होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे हम लोगों ने बुद्धिस्ट काउंसिल पढ़ी थी, इसी तरह से जैन सभा का आयोजन किया जाता है, 310 बीसी में होता है प्रथम जैन सभा, और पाटलिपुत्र में होता है, और किसकी अध्यक्षता में होता है, स्थूलभद्र की अध्यक्षता में होता है। इस सभा में जैन धर्म के 12 अंगों का संकलन किया गया था, ठीक है।
इसके बाद कुछ प्रमुख जैन ग्रंथ हैं और उनके रचनाकार के नाम लिखे गए हैं, जैसे कि कल्प सूत्र जो कि भद्रबाहु के द्वारा लिखा गया था, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आता है स्यादवाद मंजरी जो कि मल्ली सेन द्वारा लिखा गया है। न्यायावतार, न्यायावतार जो है ये सिद्ध सेन दिवाकर के द्वारा लिखा गया है। न्याय दीपिका धर्म भूषण के द्वारा लिखा गया है। पंचविंशतिका ये पद्मनंदी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट है परिशिष्ट पर्वन, ये हेमचंद्र के द्वारा लिखा गया है। द्रव्य संग्रह ये नेमीचंद्र के द्वारा लिखा गया है। तत्वार्थ सूत्र ये उमा स्वामी के द्वारा लिखा गया है। श्लोक वार्तिक ये विद्यानंद स्वामी के द्वारा लिखा गया है। और प्रवचन सार जो है ये कुंद कुंद के द्वारा लिखा गया है। इसके बाद अगर हम लोग जैन साहित्य की बात करें तो इसमें जो अशोक के पौत्र थे, ठीक है, ग्रैंड सन जो कहा जाएगा, इनका नाम था संप्रति और ये जैन मत के संरक्षक थे, ठीक है। यह उज्जैन के शासक शासक थे और उज्जैन में जैन धर्म का प्रमुख केंद्र उस समय तक बन चुका था, ठीक है। जैनियों का जो दूसरा प्रमुख केंद्र था यह था मथुरा। और देखा जाए तो जो सेकेंड बुद्धिस्ट काउंसिल है, जो सेकेंड जैन सॉरी जैन सभा होगी, वो मथुरा और वल्लभी गुजरात दोनों ही स्थानों पे दूसरी जैन सभा जो है वो ऑर्गेनाइज की जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे अनेक मंदिर, प्रतिमाएं और अभिलेख भी प्राप्त हुए हैं मथुरा से। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नाम जो है ये खारवेल का है, जो कि चेदी के, कलिंग के चेदी के शासक हुआ करते थे। इन्होंने भी जैन धर्म का संरक्षण किया था। इन्होंने भुवनेश्वर के नज़दीक उदयगिरी और खंडगिरी, इंपॉर्टेंट नाम है दोनों ही, उदयगिरी और खंडगिरी की पहाड़ियों को कटवा कर जैन भिक्षुओं के निवास के लिए एक विहार बनवाया था। नेक्स्ट जो राजकूट के राजा हुआ करते थे, इनके शासनकाल में भी गुजरात और राजस्थान में जैन धर्म का प्रचार और प्रसार जो है ये काफ़ी ज़्यादा हुआ था, या यहाँ के लिए काफ़ी लोकप्रिय रहा है। खजुराहो के मंदिरों की बात की जाए तो यहाँ पे हिंदू धर्म और जैन धर्म दोनों से ही संबंधित जो है मंदिर मिलते हैं खजुराहो से। इसके साथ ही माउंट आबू का जो दिलवाड़ा का जो जैन टेम्पल है ये संगमरमर का बना हुआ है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसका जो निर्माण है ये गुजरात के चालुक्य यानी कि सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम के द्वारा किया गया था। सॉरी भीमदेव प्रथम के जो सा, सामंत थे बिमल शाह, इनके द्वारा करवाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे भीमदेव फर्स्ट के सामंत हैं बिमल शाह, जिनके द्वारा माउंट आबू के दिलवाड़ा जैन टेम्पल का निर्माण करवाया गया है। गुजरात के चालुक्य या फिर सोलंकी शासक हुआ करते थे। इसके साथ ही श्रवण बेलगोला जो है ये कर्नाटक राज्य में स्थित है। यहाँ गंग शासक जो थे रचमल चतुर्थ, जिनको पंचमल नाम से भी जाना जाता है, इनके शासनकाल में चामुंड राय नामक जो मंत्री थे, इन्होंने बाहुबली यानी कि गोमे गोमतेश्वर की विशालकाय जैन मूर्ति का निर्माण करवाया है, ठीक है। तो ये काफ़ी बड़ी मूर्ति जो है ये आप लोगों ने अक्सर देखा होगा, अक्सर जो है न्यूज़ में देखा होगा आपने, जब भी, भी जैन धर्म की बात होती है तो इस पर्टिकुलर मूर्ति की चर्चा जो होती है होती है। यहाँ पे एक अभिषेक करवाया जाता है इस पर्टिकुलर मूर्ति का। ये बाहुबली की मूर्ति है और 981 ईस्वी ईस्वी में इसका जो निर्माण है वो करवाया गया था। यहाँ पे जो ये बाहुबली हैं, गोमतेश्वर जो हैं, ये प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभ देव के पुत्र माने जाते हैं, ठीक है। तो इन्हीं का महामस्तक अभिषेक किया जाता है और ये जैन धर्म का एक प्रमुख उत्सव माना जाता है जो कि 12 वर्ष के अंतराल में कर्नाटक राज्य के श्रवण बेल, बेलगोला में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट जो हमें पढ़ना है ये है श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदाय के अंतर। इससे पहले मैं आप लोगों को एक इंपॉर्टेंट डिटेल देना चाहती हूँ जिस पे क्वेश्चन अक्सर पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे जो मोक्ष स्थल है, मोक्ष स्थल ये पूछा जाता है सभी तीर्थंकरों का, ठीक है। तो इसमें जो आ, सभी तीर्थंकर हैं इनमें से 20 लोगों की जो मृत्यु है या फिर मोक्ष स्थल है ये सम्मेद शिखर, जिसको शिखर जी नाम से जाना जाता है, यहाँ पे हुआ था, ठीक। तो सम्मेद शिखर ये झारखंड में स्थित है। यहाँ पे 20 तीर्थंकर की का मोक्ष स्थल माना जाता है। बाकी जो बचे हुए चार तीर्थंकर हैं, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इन लोगों की मृत्यु जो है वो शिखर समेत शिखर से अलग हुई थी, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आपको नाम याद रखना है कि ऋषभनाथ जो हैं, जो पहले तीर्थंकर थे, इनका मोक्ष स्थल है अष्टपद पर्वत, ठीक है। तो अष्टपद नाम से याद रख सकते हैं। ऋषभ देव जो यानी आदिनाथ थे, इनका ये आदिनाथ का का मोक्ष स्थल माना जाएगा। इसके बाद आता है वासुपूज्य, जिनका मोक्ष स्थल है चंपापुरी, ठीक है। तो चंपापुरी किसका है? यहाँ पे वासुपूज्य नाम, वासुपूज्य का, वासुपूज्य का है चंपापुरी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है, चंपापुरी कहाँ पे स्थित है? बिहार में स्थित है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है नेमीनाथ। नेमीनाथ का है गिरनार शिखर जो कि गुजरात में स्थित है। तो नेमीनाथ गिरनार पर्वत जो कि गुजरात में स्थित है, ये आप लोग याद कर सकते हैं। और जो आखिरी तीर्थंकर हैं यानी कि महावीर स्वामी, इनका मैंने आपको बताया पटना के नियर बाय पावापुरी नामक स्थान पे इनका मोक्ष हुआ था, इनका इन्होंने देह त्यागा था। और बाकी जो सभी बीस तीर्थंकर हैं, इनका जो मोक्ष स्थल है ये है सम्मेद शिखर जो कि झारखंड में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है श्वेतांबर और दिगंबर जो संप्रदाय हैं इनके बीच का अंतर। तो यहाँ पे श्वेतांबर नाम से पता चल रहा है ये सभी जो संप्रदाय के लोग हैं ये श्वेत वस्त्र धारण करते हैं। ठीक, और जो दिगंबर हैं ये नग्न अवस्था में रहते हैं और इनको तपस्वी के रूप में ये जाने जाते हैं। श्वेतांबर की अगर बात की जाए तो स्त्री भी, भी के लिए भी मोक्ष प्राप्ति संभव है, तो यहाँ पे स्त्रियों का भी जो इन्वॉल्वमेंट है वो देखा जा सकता है श्वेतांबर में। पर दिगंबर की बात की जाए तो यहाँ पे स्त्रियों को इससे दूर रखा जाता है और माना जाता है कि स्त्री के लिए मोक्ष जो है वो संभव नहीं है। श्वेतांबर की अगर बात की जाए तो यहाँ पे भोजन ग्रहण करने में विश्वास रखते हैं इस संप्रदाय के लोग। ठीक है, और यहाँ पे दिगंबर की बात की जाए तो ये लोग साधु जैसा जीवन जीते हैं और यहाँ पे भोजन ग्रहण करने में भी इनका कुछ अपना सिलेक्शन रहता है कि इस प्रकार के भोजन करने हैं, इस तरह का खाना जो है वो खाना चाहिए। श्वेतांबर की अगर बात की जाए तो इनका मानना है कि महावीर स्वामी जो थे ये विवाहित थे, इनकी पुत्री भी थी, साथ में इनके दामाद भी हुआ करते थे, तो इनको विवाहित के रूप में पूजा जाता है। दिगंबर की माना जाए तो यहाँ पे स्वामी महावीर स्वामी को ये लोग अविवाहित मानते हैं और इनको एक तरह से तपस्वी के रूप में पूजते हैं। श्वेतांबर जो है इनके मत के अनुसार जो 19वें तीर्थंकर हैं मल्लीनाथ, ये स्त्री स्वरूप के हैं। ठीक है, तो यहाँ पे ये कंफ्यूजन जो है वो देखी जाती है। श्वेतांबर जो है 19वें तीर्थंकर मल्लीनाथ को स्त्री के रूप में देखते हैं और दिगंबर जो है ये इनका इनके मत अनुसार मल्लीनाथ जो थे ये पुरुष थे। ठीक है, तो इस तरह का कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट जो है ये भी डिफरेंट कर, डिफरेंस करता है श्वेतांबर और दिगंबर संप्रदाय के बीच में। ठीक है, तो ये सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है जैन धर्म से पूछी जाने वाली सभी चीज़ें मैंने आप लोगों को इस पर्टिकुलर चैप्टर में बता दिया है। इसके अलावा जो भी चीज़ें पूछी जाती है वो आप लोगों को नोट्स के फॉर्म में याद करने की ज़रूरत नहीं है। क्वेश्चन सॉल्व करिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करिए और जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको नज़र आते हैं वो आप लोग नोट डाउन करते हुए चलिए और उसको बार बार रिवाइज करते रहिए। ठीक है, तो आज के टॉपिक में बस, आज के लेक्चर में बस इतना ही पढ़ाऊँगी। कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो पूछना चाहती हूँ मैं आप लोगों के। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग स्टार्ट करेंगे शैव या फिर भागवत धर्म, और आज के जो क्वेश्चंस हैं वो आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में ज़रूर से करना है। ठीक है, तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि सुपार्श्वनाथ का जो चिन्ह है वो क्या है। ठीक है, तो सुपार्श्वनाथ जो है इनका चिन्ह आपको बताना है। ठीक है, इनका जो सिंबल यूज़ किया जाता है वो आपको बताना है। इसके साथ ही नेमीनाथ की जो मोक्ष स्थल है ये कहाँ पे स्थित है, ये आपको बताना है। ठीक है, तीसरा आपको बताना है मल्लीनाथ का जो सिंबल है यानी कि चिन्ह है, ये आपको बताना है। और लास्ट क्वेश्चन आपको बताना है कौन से नदी के तट पर महावीर स्वामी को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, यानी कि कैवल्य की जो स्थिति थी ये हुई थी कौन सी नदी के तट पर, ठीक है, कहाँ पर। ये सभी क्वेश्चन जो है ये आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर से सॉल्व करिएगा। और जैसे कि मैं बार बार कहती हूँ आपसे कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो है वो आप स्किप मत करिए, ज़रूर से सॉल्व करिए। रिवीजन जो है वो क्वेश्चन के बिना अधूरा है, तो अगर आप लोग रिवीजन कर रहे हैं तो क्वेश्चन सॉल्व करिए और साथ ही जो अपने अकॉर्डिंग एक शॉर्ट नोट्स जो है ये बनाते हुए चलिए। ठीक है, तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। कल, कल नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग शैव धर्म या फिर भागवत धर्म से स्टार्ट करेंगे। Thank you for watching the lecture.